हेलो दोस्तों, आज हम एक न्यू ब्लॉग लेके आए हैं जिसमें हम करने वाले हैं ये कि ये KUR KURE का पैकेट देख सकते हैं, ये टका टेढ़ा मेढ़ा है और ये KUR KURE है। तो दोस्तों, कुछ लोगों का कहना होता है कि जो KUR KURE होता है वो प्लास्टिक का बना
नहीं।
होता है और अगर जलाते हैं अगर इस KUR KURE को तो प्लास्टिक जैसा जलता है। तो क्या ये सच है? इसी ब्लॉग में हम इसको करने वाले हैं या बताने वाले हैं आपको। तो दोस्तों, पहले हम इसके बारे में बात कर लेते हैं। तो ये जो KUR KURE होता है ये फैक्ट्री में बनाया जाता है जिसमें नंबर ऑफ बहुत सारे कारीगर काम करते हैं और वहाँ पर मशीन मशीन भी लगे हुए होते हैं बहुत सारे। तो वहाँ पर जो KUR KURE बनाए जाते हैं तो वो KUR KURE जो बनाए जाते हैं वो पहले तो दाल, चावल और मक्का से बनाए जाते हैं और उसमें जो टेस्ट के लिए मसाला लिया जाता है वो सारे जो रसोई के ही मसाले होते हैं जिससे टेस्ट बहुत अच्छे आते हैं। और बाकी जो कारीगर काम करते हैं और बाकी वहाँ का जो मशीन रहता है उसका भी सफाई का पूरा ध्यान रखा जाता है। और जो कारीगर काम करते हैं वो भी अपने हाथ में प्लास्टिक बांधे रहते हैं, पैर में पूरा सर में ढके रहते हैं, तो पूरा सेफ्टी से पूरा काम करते हैं और पूरा स्वच्छ रूप से काम करते हैं, ठीक है। और हाथ धोकर, जैसे कि अगर फैक्ट्री में आए तो हाथ धोकर ही काम करते हैं और फिर मतलब कि साफ़ सफाई का पूरा ध्यान रखा जाता है, ठीक है। तो ऐसा नहीं है कि KUR KURE प्लास्टिक से बनाया जाता है। अगर साइंस की भाषा में बात करें तो जो बहुत सारे प्लास्टिक को इकट्ठा करके मोनोमर्स मोनोमर जो होता है उससे पॉलीमर बनता है, ठीक है। उसी प्रकार से 80% जो चिप्स में होता है वो स्टार्च होता है, वो भी एक प्रकार का पॉलीमर ही होता है, ठीक है। तो दोनों में प्लास्टिक, दोनों ही प्लास्टिक, लेकिन दोनों में फ़र्क है। जो आप चिप्स में प्लास्टिक होता है वो खाया जा सकता है, उससे कोई दिक्कत नहीं है, लेकिन ये जो प्लास्टिक इकट्ठा करके मोनोमर से जो पॉलीमर बनाया जाता है इसको खाने से हानि, ये तो खाया ही नहीं जाता है, ठीक है। तो दोनों में डिफरेंट होता है, बस समानता ये है कि दोनों जो जलता है तो प्लास्टिक की तरह जलता है। वही है कि KUR KURE भी जब जलता है तो प्लास्टिक की तरह, तो लोग कहते हैं कि प्लास्टिक का बना होता है और इससे कैंसर हो सकता है, तो ऐसा बिल्कुल नहीं है। KUR KURE को खा सकते हैं, इससे कोई दिक्कत नहीं। तो आइए आज जला कर भी देखते हैं कि किस प्रकार से जलता है।
Control, control, Uday.
देख सकते हैं KUR KURE को हम फाड़ लिए पैकेट और एक सा KUR KURE ले लेते हैं, एक निकाल लिए।
देखिए जल तो रहा है बिल्कुल प्लास्टिक की तरह, देख सकते हैं। जैसे अगर आप देखे होंगे ब्लैक प्लास्टिक को तो वो भी पन्नी इसी तरीके से जलता है, देख सकते हैं पूरा एकदम। अगर आपको क्लियर दिख रहा होगा तो पूरा पन्नी की तरह ही जल रहा है। लेकिन ऐसा नहीं है कि इसको हम कहेंगे कि ये प्लास्टिक है, क्योंकि ये अनाज का बना होता है और अनाज भी होता है तो ऐसी का इसी प्रकार से जलता है, क्योंकि वो भी एक प्लास्टिक का साइंस की भाषा हम कह सकते हैं, लेकिन प्लास्टिक होता नहीं है। देख सकते हैं पूरा पन्नी की तरह ही, ब्लैक पन्नी की तरह ही जल रहा है। बट इसमें एक बात करें तो ब्लैक पन्नी जो जलता है उसमें उसमें क्या होता है कि उसमें गंध एक प्रकार का आता है जो बहुत ही ख़राब होता है। लेकिन इसमें जो जला जो गंध हल्का बहुत आया लेकिन बहुत ज़्यादा नहीं आया, जिसमें उसमें बहुत सारा होता था गंध, लेकिन इसमें गंध नहीं आया उतना। तो कह सकते हैं कि ये प्लास्टिक का नहीं होता है, देख सकते हैं पूरा, ठीक है। तो इसमें उतना स्मेल कह सकते हैं कि उतना नहीं आता है, हल्का बहुत आया था। बाकी एक हम इसका टेढ़ा मेढ़ा का भी ट्राई कर ही लेते हैं, जो एक ये अलग कंपनी का है, तो ये इसलिए हम दो पैकेट लाए थे। तो एक KUR KURE देख लिए, एक टेढ़ा मेढ़ा देख लेते हैं। अगर इसको देखें तो ये तो बानी की तरह पहले तो ऐसे ही टूट जा रहा है, देखिए। अब टेढ़ा मेढ़ा को ट्राई करते हैं। I hope ये भी उसी तरीके से जलेगा। देख सकते हैं ये भी KUR KURE का वही, बाकी जो तेल वाला है वो नीचे देखिए, और अगर तेल वाला नीचे टगर रहा है, क्योंकि धीपने के कारण तेल तो नीचे आएगा ही, तेल मसाला ये सब होता है। बाकी ये देखिए पूरा प्लास्टिक जैसा ही लग रहा है।
इससे थोड़ा ज़्यादा स्मेल आ रहा है, KUR KURE से थोड़ा ज़्यादा आ रहा है, बट हम तो सजेस्ट यही करेंगे कि इस सबको मत खाइए, क्योंकि देख सकते हैं पूरा प्लास्टिक जैसा ही आ रहा है, लेकिन कह सकते हैं कुछ भी हो सकता है। बाकी जो जानकारी था वो बताएं, लेकिन सजेस्ट यही करेंगे कि ये सब खाना छोड़ ही दीजिए, क्योंकि देख सकते हैं पूरा स्मेल भी इसका तो थोड़ा ज़्यादा ही था, पूरा एकदम देख सकते हैं पूरा एकदम ख़राब है। तो थैंक्स फॉर वाचिंग। अगर आपको अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और शेयर कीजिए अपने दोस्तों के पास। Thanks for watching.